आज हम बनाएंगे आलू से बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी नाश्ता। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं french fries. बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। बहुत सारे सीक्रेट टिप्स आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिए। एकदम क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बनकर तैयार होंगे, आप इनकी आवाज़ सुन सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं, खाते खाते आपको पता ही नहीं चलेगा कि प्लेट कब खाली हो गई। सिर्फ तीन कच्चे आलू से ढेर सारे फ्रेंच फ्राइज आप मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इन्हें बनाना शुरू करते हैं। एकदम क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन कच्चे आलू लिए हैं। आलू को हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है क्योंकि इनके ऊपर मिट्टी वगैरह लगी रहती है। दोस्तों, फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए जो आलू मैंने लिए हैं वो थोड़े से बड़े साइज के लिए हैं। इससे क्या होगा कि फ्रेंच फ्राइज लंबे लंबे बनेंगे, तो इसलिए आप थोड़ा बड़े साइज़ के आलू ले लीजिए। इसके बाद हम आलू को छील लेंगे। तो तीनों आलू हमने अच्छे से इस तरह से छील लिए हैं। तो चलिए इसके बाद बारी आती है यहाँ पर आलू को काटने की। तो किस तरह से हमें यहाँ पर फ्रेंच फ्राइज बनाकर तैयार करने हैं वो देख लेते हैं। आलू को अब हम स्लाइस में काट लेंगे। इसके जो स्लाइस हमें करने हैं दोस्तों वो थोड़े से मोटे करने हैं, इन्हें बहुत पतला नहीं काटना है। यहाँ पर मैं आपको स्लाइस की थिकनेस दिखा रही हूँ जो आलू के स्लाइस हमने किए हैं। बस इसी तरह से हम आलू को स्लाइस में काट लेंगे। जो स्लाइस आपको दिख रहा है कि थोड़े से पतले हैं उन्हें आप हटा दीजिए, उनके हम फ्रेंच फ्राइज नहीं बनाएंगे। थोड़े से मोटे स्लाइस हमने यहाँ पर आलू के कर लिए हैं और बस इसके बाद हम इन्हें इस तरह से लंबाई में काट लेंगे। दोस्तों, फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए मार्केट में कटर भी आते हैं, यानी कि मशीन भी आती है, तो उससे भी आप इस तरह से आलू को काट सकते हैं। तो अगर आपके पास मशीन नहीं है तो आप इस तरह से इन्हें चाकू से भी काट सकते हैं। जिन फ्रेंच फ्राइज़ की शेप अच्छी नहीं आई है उन्हें हम हटा देंगे, उनको आपको फेंकना नहीं है, आप उनकी सब्जी वगैरह बना सकते हैं। इसी तरह से हम सारे फ्रेंच फ्राइज़ बनाकर तैयार कर लेंगे, यानी कि आलू को इस तरह से लंबाई में काट लेंगे। जो पहले मैंने आपको आलू काट कर दिखाए वो थोड़े से मोटे टुकड़े थे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इन्हें थोड़ा सा पतला कर लिया है, तो आपको जिस तरह भी पसंद हो उस हिसाब से आप इन्हें काट सकते हैं। आलू को काटने के बाद तुरंत ही आप इन्हें पानी में डाल दीजिए ताकि आलू बिल्कुल भी काले ना पड़े। तो आप देख सकते हैं जो लंबे लंबे फ्रेंच फ्राइज थे दोस्तों वही मैंने रखे हैं और जो छोटे थे उन्हें मैंने अलग से रख लिया है, उनकी हम सब्जी वगैरह बना सकते हैं। तो चलिए इसके बाद हम इन्हें दो तीन बार अच्छे से साफ पानी से धोएंगे, क्योंकि आलू के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्टार्च होता है। जब आप इन्हें तीन से चार बार अच्छे से धो लेंगे तो वो पूरा स्टार्च निकल जाएगा और फ्रेंच फ्राइज एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए इसके बाद हम इन्हें एक कॉटन के कपड़े के ऊपर इस तरह से डाल देंगे ताकि ये थोड़ा सा सूख जाए। दोस्तों, हमें इन्हें धूप वगैरह में नहीं सुखाना है, बस आप इन्हें पाँच मिनट के लिए पंखे के नीचे रख सकते हैं या फिर आप इन्हें कपड़े से भी सुखा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आलू को इस तरह से कपड़े के ऊपर डाल दिया है। अगर आप इन्हें जल्दी बनाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक कॉटन के कपड़े के साथ इस तरह से बस इन्हें सुखा लीजिए, ये एक मिनट में ही सूख जाएंगे। फ्रेंच फ्राइज ना दोस्तों बच्चों को बहुत पसंद होते हैं, तो उनसे वेट नहीं होता, तो वो चाहते हैं कि जल्दी जल्दी से बन जाए। तो बस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आलू पूरी तरह से सूख चुके हैं। एक मिनट में ही हमने इन्हें एक कपड़े के साथ इस तरह से सुखा लिया है। अगर हम इन्हें छूकर देखते हैं तो हाथों को ये बिल्कुल भी गीले नहीं लगेंगे, एकदम से ये सूख चुके हैं। तो चलिए इसके बाद हमने इन्हें एक बाउल के अंदर इस तरह से ट्रांसफ़र कर लिया है। बिना बॉयल किए आप इन्हें झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे ताकि ये थोड़ा सा नमकीन हो जाए, यानी कि खाने में ज़्यादा टेस्टी लगे, थोड़ा सा सॉल्टी हो जाए। तो बस इन्हें इस तरह से टॉस करते हुए नमक को हम मिक्स कर लेंगे। आपको हाथ से या चम्मच से मिक्स करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद दो से तीन चम्मच भर कर हम इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो उसकी जगह आप क्या ले सकते हैं, तो आप उसकी जगह पे अरारोट ले सकते हैं। अरारोट भी कॉर्नफ्लावर की तरह सेम काम करेगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने तीन चम्मच भर कर कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और अब हम इस तरह से इसे टॉस कर लेंगे ताकि सारे आलू के ऊपर कॉर्नफ्लावर की जो कोटिंग है वो अच्छे से हो जाए। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर क्यों ऐड किया है। दोस्तों हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया है ताकि आलू के ऊपर कॉर्नफ्लावर की कोटिंग अच्छे से हो जाए। इससे क्या होगा, जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तेल में तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। बिल्कुल जो मार्केट से हम लेकर आते हैं french फ्राइज़, बिल्कुल वैसे ही बनकर तैयार होंगे। तो बस अब बारी आती है इन्हें फ्राई करने की। इनको फ्राई करने के लिए तेल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमें अच्छा गर्म करना है, यानी कि मीडियम फ्लेम पे हमने तेल को गर्म कर लिया है। इसके बाद हम इन्हें तलने के लिए इस तरह से तेल में डाल देंगे। एक बार में जितने आ सकते हैं आपको उतने ही डालने हैं, यानी कि कढ़ाई को आपको भरना नहीं है। मैं इन्हें दो बार में फ्राई करने वाली हूँ। तो बस जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब हम इन्हें इस तरह से पलट देंगे और इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात कि हमें इन्हें पूरा फ्राई नहीं करना है, हमें इन्हें हाफ फ्राई करना है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। हलवाई बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, वो french फ्राइज़ को दो बार में फ्राई करते हैं। तो बस जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब हम इन्हें पैन में से बाहर निकाल लेंगे, यानी कि इनका कलर ऊपर से चेंज ना होने पाए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो बस ये यहाँ पर थोड़ा सा फ्राई हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें तुरंत ही हम पैन में से बाहर निकाल लेंगे। french फ्राइज़ को दो बार फ्राई करने से क्या होता है दोस्तों कि ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हमने इन्हें हाफ फ्राई कर लिया है और अब हम इन्हें पैन में से बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से जो बचे हुए french फ्राइज़ हैं उन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने french फ्राइज़ का दूसरा बैच तलने के लिए डाल दिया है। गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हमें इन्हें फ्राई करना है और इन्हें भी दोस्तों हमें हाफ फ्राई करना है। french फ्राइज़ के दूसरे बैच को भी हमने हाफ फ्राई कर लिया है और बस अब हम इसे तेल में से बाहर निकाल लेंगे। अच्छा दोस्तों, अगर आप इन्हें स्टोर करके रखना चाहते हैं तब भी आप इन्हें रख सकते हैं, वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बता रही हूँ। यहाँ पर सारे french फ्राइज़ को हमने एक बार फ्राई कर लिया है, यानी कि हाफ फ्राई कर लिया है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ कि अभी ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं आपको यहाँ पर तोड़कर इन्हें दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये अभी क्रिस्पी नहीं है दोस्तों, इसलिए हमें इन्हें दो बार फ्राई करना होगा। अच्छा, अगर आप इन्हें स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप इन्हें कई दिनों के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो जब ये इस तरह से जब आप इन्हें हाफ फ्राई कर लेते हैं, जब ये ठंडा हो जाए तब आप इन्हें किसी ज़िप लॉक बैग में भर कर फ्रीज़र में स्टोर कर लीजिए और जब भी खाने का मन हो तो बस आप इन्हें बाहर निकालिए और इन्हें फ्राई करके खा सकते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें एक बार और फ्राई करेंगे। तेल को फिर से अच्छा गर्म कर लीजिए और बस इसके बाद हम आधे french फ्राइज़ तलने के लिए डाल देंगे, क्योंकि दो बार में हम इन्हें फ्राई करेंगे तो एक बार में ये कढ़ाई में नहीं आ सकते हैं, इसलिए मैं इन्हें दो बार में फ्राई कर रही हूँ। अगर आपकी कढ़ाई बड़ी है या फिर जिस भी पैन के अंदर आप इन्हें फ्राई कर रहे हैं उसमें पूरे french फ्राइज़ आ जाते हैं तो आप एक बार में ही इन्हें फ्राई कर सकते हैं। अब हम इन्हें एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है दोस्तों कि इनका कलर बहुत ज़्यादा हमें चेंज नहीं होने देना है, यानी कि ब्राउन नहीं होने देना है इन्हें ऊपर से। तो बस इन्हें फ्राई कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। दोस्तों यहाँ पर french फ्राइज़ फ्राई हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया सा ये क्रिस्पी हो गए हैं। तो हमें इनका कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना है, तो इसलिए हमने गैस के फ्लेम को लो कर दिया है और जल्दी से हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। french फ्राइज़ के दूसरे बैच को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। दो बार फ्राई करने से ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, तो पहले आप इनकी आवाज़ सुनिए। बिल्कुल मार्केट जैसे french फ्राइज़ आप घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इन्हें इस तरह से टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। और इनको बनाने के लिए आपको चाहिए सिर्फ तीन कच्चे आलू और आप प्लेट भर कर french फ्राइज़ बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।